नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अगर आप भी Option trading करते हैं या तो Option trading करना चाहते हैं तो यह video सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि इस video में मैंने बताया है कि Option trading करने के लिए किन-किन चीज़ों की जानकारी होनी ही चाहिए, क्योंकि Option trading जो है वेरी हाई रिस्क ट्रेडिंग है, तो उसको करने के लिए जिन-जिन पॉइंट की भी जानकारी होनी चाहिए वो आपको पता होना चाहिए। तो इस video में हम इसी के बारे में डिस्कस किए हैं। तो अगर आप जनरली स्टॉक्स में इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तब आपका जो है टेक्निकल एनालिसिस से काम चल जाता है, लेकिन जब आप Option trading में आते हैं तब आपको टेक्निकल एनालिसिस के अलावा भी बहुत सारी चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। तो इस video में हम इसी के बारे में बात करेंगे। हमारे हिसाब से सेवन पॉइंट यानी कि सात ऐसे पॉइंट हैं जो कि हर एक option trader को जानना ही चाहिए। तो चलिए बारी-बारी से उन सातों पॉइंट के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो point number one, of course technical analysis, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस एक ऐसा चीज़ है जो कि ट्रेडिंग करने के लिए आना ही चाहिए। अगर आप ट्रेडिंग करते हैं देन टेक्निकल एनालिसिस आना ही चाहिए। दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस के अंदर आपका आ जाता है trend line, horizontal line, support resistance, candlestick pattern, chart pattern, even indicator, ये सारी चीज़ें जो हैं टेक्निकल एनालिसिस के अंदर आता है। और अगर आप Option trading करना चाहते हैं तब आपको ये सारी चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस की मदद से आप मार्केट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, उस हिसाब से आप ट्रेड ले सकते हैं। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर टू, जो कि what is call option and what is put option. बहुत सारे trader कॉल एंड पुट में ही कंफ्यूज जाते हैं। कभी मार्केट ऊपर गया तो put option बाय कर ली, ऐसा नहीं होता है। आपको आपके माइंड में, आपको हमेशा अपने माइंड में फिट करके रखना है कि कब call option बाय करना है एंड कब put option बाय करना है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं रहना है। मैं अभी आपको बता देता हूँ कि जब आपको लगे कि मार्केट ऊपर जाएगा तब उस टाइम पे आप call option को बाय करेंगे, और वहीं जब आपको लगे कि मार्केट नीचे जाएगा तो उस टाइम पे आप put option को बाय करेंगे। एंड सेल करने टाइम इसका अपोजिट होता है, यानी कि जब मार्केट ऊपर जाता है तब हम put option को सेल करते हैं, और जब मार्केट नीचे जाता है तब हम call option को सेल करते हैं, ठीक है। call option को बाय करने के लिए मार्केट ऊपर जाना चाहिए और put option को बाय करने के लिए मार्केट नीचे जाना चाहिए, ठीक है। इस पॉइंट को हमेशा दिमाग में सेट करके रखना है, क्योंकि ये जो है बेसिक चीज़ है और इसमें कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर थ्री, जो कि है option Greeks. Basically option Greeks में चार चीज़ें आता है, डेल्टा, थीटा, गामा, वेगा, एक और होता है बट वो ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं होता है। एंड इन चारों ग्रीक्स में भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है डेल्टा, तो आपको डेल्टा के बारे में जानकारी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो है मान लीजिए निफ्टी पच्चीस हज़ार पे चल रहा है, ठीक है, और आप पच्चीस हज़ार का call option बाय करते हैं उसका प्राइस अभी है सौ रुपया, ठीक है, एंड आपका टारगेट जो है एक सौ पचास रुपये है। तब आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ से निफ्टी कितना ऊपर जाएगा तब हमारा टारगेट हिट होगा? यह डेल्टा बताता है। मान लीजिए पच्चीस हज़ार की call option का प्रीमियम का डेल्टा जो है एक रुपया है, यानी वन है। तब अगर निफ्टी एक पॉइंट बढ़ता है तब आपका प्रीमियम भी एक पॉइंट बढ़ेगा। वहीं अगर डेल्टा पॉइंट फाइव है तब अगर निफ्टी वन पॉइंट बढ़ता है तब आपका प्रीमियम पचास पैसा बढ़ेगा। इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि निफ्टी कितना ऊपर जाएगा तब हमारा टारगेट हिट होगा, ठीक है। इसलिए आपको option greeks की जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद आता है पॉइंट नंबर फोर, जो कि ऑप्शन एक्सपायरी। दोस्तों option trading में हर एक इंडेक्स का अपना अपना एक्सपायरी होता है। जैसे कि निफ्टी का एवरी थर्सडे होता है, बैंक निफ्टी का एवरी वेडनेसडे होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस एक्सपायरी में ट्रेड ले रहे हैं, क्योंकि option trading जो है वेरी हाई रिस्क ट्रेडिंग है। अगर आपको ये सारी जानकारी नहीं होगी तब आप लॉस ही करेंगे, क्योंकि सेबी के एक डाटा के अनुसार हंड्रेड में से 95% ट्रेडर अपना पैसा लूज करता है। उसका यही कारण है जानकारी का अभाव। जैसे ऑप्शन एक्सपायरी में होता क्या है, मान लीजिए कि अभी निफ्टी पच्चीस हज़ार पे है एंड थर्सडे का एक्सपायरी है इसका, ठीक है, एंड आज जो है मंडे है, एंड अभी जो है निफ्टी पच्चीस हज़ार दो सौ का जो call option का प्राइस है वो अब मान के चलिए दो सौ रुपया चल रहा है, ठीक है। और अगर अगले थर्सडे तक यानी कि तीन दिन के बाद अगर निफ्टी जो है पच्चीस हज़ार दो सौ पे नहीं गया तब जो प्रीमियम वही दो सौ रुपया है वह जीरो हो जाएगा। अगर निफ्टी पच्चीस हज़ार एक सौ अस्सी पे भी गया फिर भी आपका प्रीमियम जीरो होगा। इसीलिए आपको ऑप्शन एक्सपायरी के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर फाइव, जो कि option chain. Option chain में जो है बहुत सारी डिटेल छुपा रहता है। दोस्तों option chain में बहुत सारी डाटा रहता है, आपको उस डाटा को पढ़ना आना चाहिए। आप option chain की मदद से एक हद से ट्रेड प्लान कर सकते हैं। आप option chain की मदद से निफ्टी, बैंक निफ्टी का नेक्स्ट मूव प्रेडिक्ट कर सकते हैं। आप option chain की मदद से किसी भी इंडेक्स का सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जान सकते हैं, क्योंकि option chain में वो सारा डाटा रहता है। तो अगर आप option trading करते हैं या option trading करना चाहते हैं तो आपको option chain के बारे में ज़रूर जानना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है पॉइंट नंबर सिक्स, जो कि ब्रोकरेज। आपको पता होना चाहिए कि हर एक ट्रेड जब भी आप ट्रेड करते हैं, मान के चलिए आप call option बाय कर रहे हैं, तब आपको बीस रुपये ब्रोकरेज लगेगा, और जब उस ऑर्डर को सेल करेंगे तब भी आपको बीस रुपये का ब्रोकरेज देना होगा। यानी कि अगर आप एक ट्रेड कंप्लीट करते हैं तब आपका जो है पचास से साठ रुपये मिनिमम, पचास से साठ रुपये का ब्रोकरेज एंड चार्जेस चला जाएगा। एंड कई लोगों को ये पता नहीं होता है, आते हैं मार्केट में ट्रेड ले लेते हैं एंड पचास सौ रुपये के प्रॉफिट में ही एग्जिट कर जाते हैं।
एंड बाद में उनका पचास साठ पे ब्रोकरेज कट जाता है। फिर सोचने पैसा गया तो गया कहाँ, मैं तो प्रॉफिट में था। नहीं भाई साहब, आप प्रॉफिट में थे, लेकिन आपको जो है अपने ब्रोकर को भी पैसा देना होता है, ठीक है, ब्रोकरेज के रूप में। एंड एंड ब्रोकरेज के अलावा भी बहुत सारे चार्जेस लगते हैं, like S T T, transaction charges, C B turnover charges, G S T and और भी बहुत कुछ। तो आपको इन सारे चार्जेस के बारे में पता होना चाहिए। तो अब लास्ट में आता है पॉइंट नंबर सेवन, जो कि एक बेस्ट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म चुनना, क्योंकि option trading जो है क्विक डिसीजन लेने वाला ट्रेडिंग है। अगर आप स्कैल्पिंग करते हैं तो विद इन फ्यू सेकेंड आप बाय ऑर्डर प्लेस करेंगे, हो सकता है विद इन फ्यू सेकेंड आप उसी ऑर्डर को सेल कर दें। विद इन फ्यू सेकेंड किसी ऑप्शन का प्रीमियम जो है बीस रुपये सौ रुपये चला गया, बीस रुपये से सौ रुपये चला गया एंड आपको पता नहीं चलेगा। हो सकता है फिर सौ रुपये से बीस रुपये पे आ जाए। तो इस सिचुएशन में आपके पास एक अच्छा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का होना बहुत ज़रूरी है, जिस पे आपको सारा डाटा दिखे एंड आप क्विक जो है डिसीजन ले सकें, क्विक ऑर्डर प्लेस कर सकें। तो अभी तक जितने भी मार्केट में स्टॉक ब्रोकर्स हैं सब अपने हिसाब से बेस्ट है, लेकिन अगर आप मुझसे पूछिएगा कि आप कौन सा स्टॉक ब्रोकर रिकमेंड करते हैं तो मैं बोलूँगा upstox, बिना कुछ सोचे, क्योंकि Upstox is funded by Ratan Tata and Upstox जो है इंडिया की one of the most largest stock broker में से एक है। एंड upstox आपको फ्री अकाउंट ओपनिंग देता है। upstox में आपको किसी भी तरह का मेंटेनेंस चार्ज नहीं देना होता है। That's why I choose Upstox. And Upstox app के अंदर option trading करने के लिए बहुत सारे फीचर्स एंड टूल्स दिए गए हैं, like dedicated option chain, strategy builder and और भी बहुत कुछ। तो अगर आप option trading करने के लिए एक बेस्ट प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं तो upstox में आप अपना Free demat account खोल सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी तक आप इन सारे सात पॉइंट्स के बारे में जान चुके हैं, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत तो जान ही चुके हैं। इन सातों पॉइंट में आपको किस पॉइंट पे डिटेल वीडियो चाहिए उस पॉइंट को आप कमेंट कीजिए।